Morning everyone, myself Sarita Chauhan. Today I will teach you G K. Let's open your books. Students, आज हम G K में पढ़ेंगे chapter number 26, our heritage. Heritage means विरासत, हमारी विरासत। During your upcoming summer vacations, would you like to visit beautiful places? अपने आने वाले समर वेकेशंस में क्या आप इन ब्यूटीफुल प्लेसेस पर घूमना चाहेंगे? Some worth seeing spots are given below. Let's take a look at the picture and know about their names. तो यहाँ पे देखिए कुछ ऐसे स्पॉट्स दिए गए हैं नीचे, उनकी पिक्चर्स भी बनी हुई है और उनके बारे में उनके नेम्स भी बताए गए हैं। आइए इनको देख के इनके बारे में जानते हैं। नंबर फर्स्ट आपका दिया है the great stupa. यहाँ पे देखिए एक बना है, एक स्टूपा है, ये है सांची में, जिसे हम सांची स्टूपा के नाम से जानते हैं। सेकेंड है आपका हवा महल, ये जयपुर में है। जयपुर को पिंक सिटी भी कहते हैं और ये जयपुर में एक ये महल है जिसका नाम है हवा महल। थर्ड आपका है ताजमहल, ये आगरा में सिचुएटेड है, आगरा में बना हुआ है। ये वाइट मार्बल का होता है, बना होता है पूरा। ओके, नेक्स्ट आपका है गोल गुम्बज, ये गोल गुम्बज बीजापुर में बनी हुई है। नेक्स्ट आपका है रेड फोर्ट मीन्स लाल किला, ये आपका न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट आपका गेटवे ऑफ इंडिया, ये मुंबई में बना हुआ है। नेक्स्ट आपका है राष्ट्रपति भवन, राष्ट्रपति भवन न्यू दिल्ली में बना हुआ है। नेक्स्ट आपका चार मीनार, इसमें देखिए चार मीनारें होती हैं लंबी लंबी, ये हैदराबाद में सिचुएटेड है। नेक्स्ट आपका बुलंद दरवाज़ा, बुलंद दरवाज़ा ये बहुत ऊंचा बना होता है और ये फतेहपुर सीकरी आगरा, आगरा के पास फतेहपुर सीकरी है, वहाँ पर ये बना हुआ है। तो देखिए यहाँ पे आपके नाइन प्लेसेस के बारे में बताया गया है। The first is the great stupa in Sanchi, Hawa Mahal in Jaipur, Taj Mahal Agra, Gol Gumbaz Bijapur, Red Fort New Delhi, Gateway of India Mumbai, Rashtrapati Bhavan New Delhi, Char Minar Hyderabad and Buland Darwaza Fatehpur Sikri.
Fact file, Taj Mahal is one of the seven wonders in the modern world. हमारे आधुनिक वर्ल्ड में ताजमहल जो है वो एक सेवन वंडर्स में से एक है। जो हमारे भारत में सात अजूबे हैं उनमें से ताजमहल एक है। In 1971 when war broke out with Pakistan, archaeologists in India draped the famous Taj Mahal monument with green cloth to try the camouflage it. जब 1971 में पाकिस्तान के साथ युद्ध हुआ था तब जो इंडिया के आर्कोलॉजिस्ट थे उन्होंने ताजमहल को एक ग्रीन कलर के कपड़े से ढक दिया था जिससे वो उसे छुपा सके। Buland Darwaza is in Fatehpur Sikri, a town which is 43 kilometre far from the Agra city. Buland Darwaza जो फतेहपुर सीकरी में बना हुआ है वो आगरा से 43 किलोमीटर दूर स्थित है। आगरा से जब 43 किलोमीटर आगे जाते हैं तब फतेहपुर सीकरी आता है और वहाँ पर ये बुलंद दरवाज़ा बना हुआ है। तो स्टूडेंट, ये आपका chapter our heritage. I hope you enjoy my class. Have a nice day.